गुड आफ्टरनून नाइन्थ क्लास शुबत ध्यानम नाइन्थ क्लास हम अपना अस्ट्रम पार्ट पढ़े थे लोहतुला है ना लोहतुला में हमने पार्ट को पढ़ा उसके बाद आपको कहा गया था इस पार्ट की सब्दार्थ करने के लिए आपने सब्दार्थ किये अभ्यास में पहला question है एक पद में उत्तर लिखिए पहला को दिया गया है वानिक के पुत्रस्य किम नाम आसीत वानिक के पुत्र का क्या नाम था जिर्ण धना जो अपने दराजू को किसी सेट के यहां रग गया था और देश खूम ने देश एक देश से दूसे देश में चला गया था और वापस आने पे उसने ही तराजू मांगी थी कौन था वो जिर्ण धन पाट आपने पड़ा उसमें इसका जिग्र आया है ठीक है इसी के बारे में कहानी थी तो वानिक्य पुत्र का नाम क्या था क्या लिकोगे उत्तर में जिर्ण धना है दूसरा है तुला काई भक्षिता आसी तुला को किसने खाया था तुला को किसने खाया बताया गया था मूँ शकाई ठीक है चूहे ने तराजू को खा लिया ऐसे बताया गया था अगला है अगला है तुला की द्रिसी आसी तुला क अगरा है पुत्र के नहता इती जीन धना वदती पुत्र को किसने कौन ले गया या किसने खाया ऐसा जीन धनने कहा ने जीन धनने अर्थार बाजने कहा था जीर्ण धन्य कहा था कि तुम्हारे पुत्र को सेट से कहा था कि तुम्हारे पुत्र को सेनेन अर्थात बाज उठा कर ले गया तो पुत्र केने हता हा इती जीर्ण धना वदती सेहनेन ठीक है जिवर्ण दण ने कहा था कि तुम्हारा पुत्र को कौन ले गया, बाज उठा ले गया तो आंसर क्या आएगा स्याय ने, ठीक है अगला है विवद मानों, तौ दौ अपी, कुत्र गतो हूँ अपने विवाद को ले करके दोनों ने जो विवाद किया था उसको ले करके दोनों कहां गए कुत्र अर्थात कहां गतो अर्थात गए तो दोनों कहां गए राजकुल में ठीक है तो आंसर क्या आएगा राजकुलम ठीक हो गया अगला question है इसमें अदो लिखीता नाम, प्रस्ना नाम, उत्तराणी, संस्कृत भाजाया लिखात अब इन question हो के answer हमने पूर्ण वाक्य में लिखने है को question है इसमें देशान तरम, गंतु मिच्छन, वानिक्या पुत्रह किम्व्यचिंदियत ठीक है देश, दूसरे देश में जाने के लिए वानिक्या पुत्र ने क्या सोचा ठीक है जिर्ण धन नामा के क्या था बनी का पुत्र था उसने दूसरे देश में जाने के लिए क्या सोचा तो क्या सोचा उसने सोचा कि जिस देश अथ्वास्तान पे अपने प्राकरम से भोग भोगे जाते हैं ऐसे सोचा था न वहाँ धन ऐस्वरे से हीन रहने वाला मनुस्य क्या कहलाता है नीज पुरुस होता है ऐसा उसने सोचा था आपको बताया था सबसे फस्ट पंक्ति में थे आए कि जिस देश अथ्वास्तान पे अपने प्राकरम से भोग भोगे जाते हैं वहाँ धन ऐस्वरे से हीन रहने वाला मनुस्य क्या कहलाता है नीज कहलाता है तो इसका अंसर आजाएगा इसका अंसर आएगा देशा अनंतरम गंदु मिच्छन वानिक्य पुत्रह व्यचिंतियाद यत्रस्व विर्यतह भोगा भुकताह तस्मिनिस्ताने या विवहीन वसेद सो पुरुशा धमा ठीक है जो मैंने आपको बताया कि जिस देश सत्वास्तान पे अपने पराक्रम से भोग भोगे जाते हैं वहाँ धन एस्वरे से हीन रहने वाला मनुस्य नीच पुरुश होता है ठीक है अगला क्वेशन पुछा गया है इसमे अगला क्वेशन पुछा है अपने तुला को मांगने के लिए जिन धन ने सेष्ट से क्या कहा तो क्या कहा उसने कहा तव धिया तुला मूश कै भक्षिता इती ठीक है जब जिन धन ने सेट ने कहा जिन धन से जब जिन धन ने अपना तराजू मांगा तो सेट ने कहा क्या कहा कि बोत वधिया तुला मूश कै भक्षिता इती उसने पूछा था उसने कहा कि स्वतुला याच मानम जिन धनम सेष्टी किम अकतिया जब अपनी तुला को जिन धन ने मांगा तो सेट ने क्या कहा? तो क्या कहा सेट ने? स्वतुलाम याचवानम जीनधनम सेष्टी अकथिया भोज बो त्वदिया तुला मूशकई भक्षिता इती तुमारी तुला को चुहे खा गई, तुमारी तराजु को चुहे खा गई अगला क्वेशन है, जीनधना गिरी गुहार द्वारम कया आचाध्या ग्रहम आगता है? जीनधने गिरी गुहार द्वारम अर्थात उस गुफे को किस से ढखा? ठीक है? किस से ढख करके वहो घर को आ गया? तो किस से ढख करके घर को आया? जीनधने आंसर आएगा जीन दना गिरी गुहार द्वारं ब्रिहत छिलाया आचाद्य गरहम आगता एक बड़ा सा पत्थर से उस गुफा को ढख दिया जहां उसने सेट का किसको पुत्र को रखा था और घर को वह आगया ठीक है अगला क्वेशन है इसनानां तरम पुत्र विशये प्रिष्टह वानिक्य पुत्रह स्रेश्टीम किम अकथिया ठीक है इसनान करने के बाद ठीक है पुत्र के विशये में पूछा उस सेट ने तो वानिक्य पुत्र अथा जीन धन ने सेट से क्या कहा वानिक्य का पुत्र तो क के पुत्र को अपने साथ वह असनान के लिए ले गिया था कौन जीन धन ठीक है वानिक्या पुत्र ठीक है किसको किसके पुत्र को सेट के पुत्र को ले गिया था यहां पे वानिक्या पुत्र का जिक्र आया है जो कौन है जीन धन है ठीक है आया समझ में और सेट के पुत्र को अपने साथ कहा ले गिये थे नहाने के दिये ले गई थे जब वह नहा करके आए तो सेट वानिक्य पुत्र ने जीर्ण धन्य से क्या कहा तो क्या कहा जीर्ण धन्य कहा इसनाना अंतरम पुत्र विसे प्रिस्टह वानिक्य पुत्रह स्रेश्टीन अव उवाच शेट से कहा नदी के टट से तुम्हारे बालक को बाज उठा ले गया अगला क्वेशन है धर्मा अधिकारे नहां जीर्ण धन्य स्रेश्टनाव कम कथम तोसी वन्तह जो धर्म के अधिकारी से जो न्याय करता थे उन्होंने जीर्ण धन और सेट को कैसे संतोस किया तो कैसे संतोस किया जब उन्याय करने गए तो धर्मा अधिकारी जीर्धन स्रेश्टनाव परसपरम संबोध्य तुला सिसु परधानेन संतोस इतव ठीक है उस न्याय करता ने सेट और जीर्धन को उनका सामान परसपरम संबोध्य अर्था तुला और सिसु को परधान करके उनको क्या किया संतोस किया जिसकी तुला थी उसको तुला दिया और जिसका सिसु था उसको सिसु दे दिया तो उनको क्या कर दिया दोनों को संतोस कर दिया तो आज आप एक पद और पूर्ण वाक्य के क्वेशन करोगे अगले वीडियो में आपको इसे आगे वाले क्वेशन कराई जाएंगे